We start question number first of exercise 6.2. बेटे क्वेश्चन है, in an isosceles triangle ABC with AB equal to AC, आपको गिवन है ए बी और ए सी इक्वल है, the bisector of angle B and angle C intersect each other at point O, join A to O, A और, ए और ओ को ज्वाइन कर दो, सो that आप प्रूफ करने हैं कि O B equal to O C and A O bisect angle A. तो पहले डायग्राम बना लो, देन क्लियर हो जाएगा। ओके, हाँ, एक ए बी सी हम ट्रायंगल बनाते हैं जिसमें ए बी और ए सी क्या इक्वल है, ये ना द क्वेश्चन फर्स्ट। ओके, हम्म, डायग्राम बना लेते हैं हम लोग। ये ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसमें आपको गिवन है कि ए बी और ए सी इक्वल है, गिवन है। और क्या गिवन है, कहते हैं एंगल बी का जो बाइसेक्टर है और एंगल सी का बाइसेक्टर कहाँ मीट कर रहा है, वो पॉइंट ओ पे मीट कर रहा है। ओके, ये कह रहा है। अब एंगल बी का बाइसेक्टर ड्रॉ कर रहे हैं, इसका बाइसेक्टर ड्रॉ कर रहे हैं हम लोग। मान लो सपोज करो यहाँ पे मीट कर रहा है पॉइंट, ओके, और फिर एंगल सी का भी बाइसेक्टर, ओके, कहाँ मीट कर रहा है, पॉइंट ओ पे मीट कर रहा है। अब कहते हैं ए और ओ को ज्वाइन कर दो, ज्वाइन कर देता हूँ, ज्वाइन कर दिया। अब आपसे क्वेश्चन कह रहा है क्या क्या, देखो जो गिवन है लिख दो पहले, क्या गिवन है, given that A B equal to A C, okay, ठीक, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन है। सेकेंड इन्फॉर्मेशन क्या है कि बी ओ एंगल बी का बाइसेक्टर है, सी ओ एंगल सी का बाइसेक्टर है। ओके, ये कह रहा है B O bisects angle B and C O bisects angle C, यानी एंगल बी को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता कौन, बी ओ, यानी कि ए वाली एंगल और ए वाली एंगल इक्वल हो जाए, इक्वल होगा चूंकि बी ओ क्या एंगल बी का बाइसेक्टर है। ओके, फिर सी ओ भी एंगल सी का बाइसेक्टर तो ए वाली एंगल और ए वाली एंगल इक्वल होगा। तो नाम देना चाहे नाम दे दो कन्वीनियंट के लिए। अगर इसे एंगल वन देंगे तो ये मान लो एंगल वन है, ये एंगल सपोज करो टू है, तो एंगल वन और एंगल टू इक्वल होगा। उस तरह से अगर ये एंगल थ्री है और एंगल फोर है तो एंगल थ्री और फोर इक्वल हो जाएगा। ओके, ये ओके। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आपको दिया हुआ है, देखो क्या है, इतना इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है बस। अब प्रूफ क्या करना है लिख दो। प्रूफ क्या करनी है, O B equal to O C और ए ओ एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, ये प्रूफ करनी है। यानी फर्स्ट प्रूफ करनी है, प्रूफ that क्या है, प्रूफ that. Proof that में क्या करनी है, ये फर्स्ट प्रूफ करनी है कि B O equal to C O, ये नहीं कहता, या O B equal to O C, O B equal to O C लिख दो, ओ बी इक्वल टू लिख दो, जो उसमें लिखा वही हम लिख दें यहाँ पे। ओ बी इक्वल टू क्या होगा, O B equal to O C, ये प्रूफ करनी है। सेकेंड प्रूफ करेंगे कि जो, जो ए ओ क्या है, ओ ए है, ओ ए एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, यानी ए वाली एंगल प्रूफ करनी है कि ए वाली एंगल इस वाले एंगल की इक्वल है, ये प्रूफ करनी है। ओके, सपोज करो अगर ये एक्स है, ये वाई है, तो प्रूफ करना है X equal to Y. Okay, यानी क्या प्रूफ करनी है कि O A, O A bisects angle A, ये प्रूफ करनी है। दो, दो चीज़ प्रूफ करनी है। फर्स्ट है O B equal to O C, second O A bisect angle A. तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखो अब देखो बच्चे कि ओ बी क्या है, ओ बी या बी ओ, यहाँ पे अगर बी ओ ने ओ बी लिख दो ज़्यादा कन्वीनियंट होता है बोलने में। ओके, यहाँ पे ओ बी और यहाँ लिख दो ओ सी। ओके, हम्म, ठीक है। अब देखो बेटे सिंस, अब प्रूफ स्टार्ट करें हम लोग, लिखेंगे सिंस प्रूफ स्टार्ट करें हम लोग। देखो since O B angle B को बाइसेक्ट कर रहा है, ओ बी बाइसेक्टर है, बाइसेक्ट्स एंगल बी, तो देयरफॉर क्या होगा, देयरफॉर हो जाएगा, देखो angle one angle two equal हो जाएगा, ए वाले एंगल ए वाले एंगल इक्वल होगा, तो यानी angle one equal to angle two हो जाएगा, और ये दोनों एंगल एंगल बी का हाफ इक्वल होगा, हाफ ऑफ एंगल बी। चूँकि एंगल वन और एंगल टू, सपोज करो एंगल बी पूरा पूरा सिक्सटी डिग्री है, तो अगर हाफ कर देंगे तो थर्टी थर्टी हो जाएगा, तो एंगल वन भी थर्टी होगा, एंगल टू भी थर्टी हो जाएगा, तो थर्टी क्या सिक्सटी का हाफ है ना, तो एंगल वन एंगल टू क्या एंगल बी का हाफ है। ओके, इसका यूज करेंगे, इसे फर्स्ट इक्वेशन मान लो। फिर आइए, तो since O C bisects angle C, therefore क्या हो जाएगा, एंगल थ्री, देखो एंगल थ्री और एंगल फोर इक्वल हो जाएगा, therefore angle three equal to angle four equal to half of angle C. Okay, इसे इक्वेशन सेकंड मान लो। अब आते हैं, अब ट्रायंगल ए बी सी में आते हैं बेटे। ट्रायंगल ए बी सी में देखो बेटे, देखो अगर जैसे ट्रायंगल ए बी सी है, इसमें आते हैं ए बी सी में, ए बी सी में आपको दिया हुआ है कि A B equal to A C आपको गिवन है ना, देखो आपको गिवन है कि ए बी और ए सी इक्वल है, ए बी और ए सी क्या है इक्वल है, आपको दिया हुआ है। अगर A B A C equal है तो हमने अभी थ्योरम पढ़ा था कि अगर ए बी और ए सी इक्वल होगा तो इक्वल साइड का अपोजिट एंगल इक्वल होगा, तो ए बी का अपोजिट एंगल एंगल सी है और ए सी का अपोजिट एंगल एंगल बी है, तो angle B angle C equal होगा, है ना। ये कंसेप्ट यूज करेंगे अभी। ओके, हम्म, तो लिखेंगे in triangle A B C now, लिखेंगे now in triangle A B C since A B equal to क्या ए सी है, ये आपको गिवन है, क्या है गिवन है। देयरफॉर क्या होगा, इक्वल साइड का अपोजिट एंगल इक्वल होता है, therefore angle B equal to हो गया एंगल सी, है ना। वे लिख देंगे एंगल्स, या कंसेप्ट लिख दो या थ्योरम लिख दो, by theorem angles opposite opposite to equal sides of a of a triangle are equal. ये कंसेप्ट लिख दो, जो थ्योरम का कंसेप्ट वही लिख दो, ठीक है, या लिख दो बाय थ्योरम, बाय शॉर्टकट में लिख देंगे, और ऐसे लिख दो और बाय थ्योरम। अगर थ्योरम नंबर याद है सिक्स पॉइंट टू तो सिक्स पॉइंट टू लिख दो, नहीं याद है लिख दो बाय थ्योरम, है ना। ओके, अब देखो angle B angle C equal है, तो अगर angle B angle C equal है तो इसका हाफ भी इक्वल होगा, half of angle B equal to half of angle C. मान लो thirty degree thirty degree equal है तो हाफ से डिवाइड कर दो दोनों साइड, तो फिफ्टीन डिग्री फिफ्टीन डिग्री भी तो इक्वल हो जाएगा। हाफ मैंने टू से डिवाइड कर दो तो वही, तो अब दोनों साइड हम क्या करते हैं इसमें टू से डिवाइड करते हैं। हम्म, तो this imply that क्या हो जाएगा बेटे, one by two half of angle B equal to half of angle C. अगर angle B angle C equal है तो इसका हाफ भी इक्वल होगा। तो हमने क्या किया, divide, divide by two on both side, दोनों साइड हमने टू से डिवाइड कर दिया, इसको दोनों साइड टू से डिवाइड कर दिया। अब देखो हाफ ऑफ एंगल बी क्या है, ध्यान दो, देखो बच्चे हाफ ऑफ एंगल बी क्या है, देखो तो half of angle B angle one की इक्वल है और एंगल टू की इक्वल है। तो मुझे ज़रूरत क्या है, देखो फर्स्ट में क्या प्रूफ करनी है, ओ बी इक्वल टू क्या प्रूफ करनी है, O B equal to O C. तो हम चाहते हैं ओ बी और ओ यानी ट्रायंगल बी ओ सी में अगर ए वाली एंगल और ये वाली एंगल इक्वल हो जाए तो मेरा काम हो जाएगा, है ना। इक्वल एंगल के अपोजिट साइड इक्वल कर प्रूफ कर देंगे थ्योरम सिक्स पॉइंट थ्री से। तो एंगल टू एंगल फोर को हम चाहते हैं इक्वल कर दें, तो हाफ ऑफ एंगल बी को लिख सकते हैं एंगल टू, क्या लिख सकते हैं, देखो हाफ ऑफ एंगल बी क्या लिखेंगे, एंगल, एंगल टू लिखेंगे, एंगल टू। अब फिर हाफ ऑफ एंगल सी की जगह पर क्या लिखेंगे, एंगल फोर लिख सकते हैं, नहीं तो रिपीट कर दो, फ्रॉम फर्स्ट सेकेंड से कर लेते हैं हम लोग। This imply that क्या हो जाएगा, देखो हम्म, this imply that half of angle B क्या एंगल टू की इक्वल है, और हाफ ऑफ एंगल सी क्या एंगल फोर की इक्वल लिखेंगे, लिखेंगे from, uh, first and second equation use किया मैंने। अब लिखे इन, अब देखो in triangle now, in triangle B O C, triangle B O C में देखो बच्चे, ट्रायंगल बी ओ सी कौन सा ट्रायंगल है, देखो ट्रायंगल बी ओ सी है, ये नीचे वाला, ये वाली ट्रायंगल है, triangle B O C. Triangle B O C में एंगल टू और एंगल फोर इक्वल है। देखो मैं थोड़ा साफ कर रहा हूँ, ओके। तो आप देखो तो ये एंगल क्या था, टू था, ये फोर था। ट्रायंगल बी ओ सी में देखते हैं एंगल टू एंगल फोर इक्वल है, तो देखो एंगल टू के अपोजिट साइड क्या है, ओ सी है, ये ना ओ सी है, और एंगल फोर का अप, एंगल फोर, एंगल फोर का अपोजिट साइड क्या है, ओ बी है, ओके। तो एंगल टू एंगल फोर equal है तो क्या होगा, इक्वल साइड के इक्वल एंगल के अपोजिट साइड भी इक्वल होगा। तो अगर angle two angle four equal है तो O B equal to O C हो जाएगा, ओके। तो हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे ओके, तो इन ट्रायंगल बी ओ सी क्या लिखेंगे, since angle two equal to क्या है, एंगल फोर है, angle two equal to angle four है। देखिए अभी जस्ट हमने प्रूफ किया यहाँ पे angle two equal angle four, तो देयरफॉर क्या हो जाएगा, O B equal to O C हो जाएगा। क्योंकि एंगल टू का अपोजिट साइड है ओ सी और एंगल फोर का अपोजिट साइड है ओ बी। अगर angle two angle four equal है तो O B equal to O C हो जाएगा। तो यहाँ पे कंसेप्ट लिख देंगे बेटे, क्या लिख देंगे, बाय थ्योरम। अगर थ्योरम नंबर याद है लिख दो, सिक्स पॉइंट थ्री है थ्योरम। क्या स्टेटमेंट था कि sides opposite to the equal angles of a triangle are equal. अगर दो एंगल इक्वल है तो इक्वल एंगल के अपोजिट साइड भी क्या होता है, इक्वल होता है। तो O B equal to O C proved हो गया। क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। फर्स्ट पार्ट हमने प्रूफ कर दिया। ओके, अब आते हैं सेकेंड पार्ट हमने प्रूफ करनी है। ओके, सेकेंड पार्ट क्या कर रहा है कि आपको ये प्रूफ करनी है कि ओ ए एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा था। अभी हमने ये प्रूफ कर लिया कि ओ, ओ बी और ओ सी इक्वल, ये प्रूफ कर लिया। ए वाले साइड ए वाले साइड इक्वल है। तो हम प्रूफ करेंगे कि एक्स इक्वल टू वाई, जैसे प्रूफ हो जाएगा तो यानी कि ओ ए क्या एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक है, हाफ एंगल इधर हो जाएगा, हाफ एंगल इधर हो जाएगा। तो अब सेकेंड पार्ट हम प्रूफ कर रहे हैं। ओके, इसे मैं रब कर रहा हूँ। हम्म, ओके, ये था क्वेश्चन नंबर क्या था, फर्स्ट था। ओके, डायग्राम बना लेते हैं हम लोग। हम्म, okay, A B C, angle B का बाइसेक्टर मीट कर रहा है यहाँ पे, फिर एंगल सी का भी बाइसेक्टर मीट कर रहा है। ओके, ये ओ है और ए ओ को हमने क्या किया, ज्वाइन किया था। ओके ओके बेटा, तो हमने क्या किया था अभी, ए एंगल और ए एंगल इक्वल था, चूँकि ओ बी क्या बाइसेक्टर है एंगल बी का, तो ए एंगल थ्री था, ए एंगल फोर है, थ्री और फोर इक्वल था। ओके, अब मुझे प्रूफ करना था ए एंगल और ए एंगल इक्वल है, मान लो एक्स ए वाई है, x equal to Y proof करनी है। अभी हमने प्रूफ किया था कि ए वाली साइड ओ बी और ओ सी इक्वल है। ओके, अब हम लोग बेटा क्या करेंगे, ये इस ट्रायंगल को दो, इस दो ट्रायंगल को लेकर चलेंगे, इस दो ट्रायंगल को हम कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे। तो सेकेंड पार्ट हम प्रूफ करने जा रहे हैं। ओके, आ, इन ट्रायंगल क्या लेंगे, A O B, यानी इस ट्रायंगल को ले लें A O B. Now in triangle A O B and triangle, और सेकेंड ट्रायंगल का नाम है ए ओ सी। इस ट्रायंगल का क्या नाम है? A O C, triangle A O C. इस दो ट्रायंगल में देखो क्या क्या इक्वल है, आपको गिवन है बेटे, क्या गिवन है? देखो गिवन है कि ए वाली साइड और ए वाली साइड इक्वल है, A B equal to A C है। एक मिनट, हम्म, क्या दिया हुआ है आपको? दिया हुआ है कि ए बी इक्वल टू क्या है? ए सी, ये गिवन है। फिर देखो आपको एंगल वन और एंगल थ्री इक्वल है, क्यों इक्वल है? क्योंकि एंगल टू और एंगल फोर इक्वल है। तो हमने अभी किया था ना कि एंगल वन देखो क्या था, क्योंकि एंगल वन और एंगल टू इक्वल था, क्योंकि ओ बी क्या है, एंगल बी का बाइसेक्टर है। उसी तरह तरह से angle three equal to angle four है, क्यों? इसलिए चूंकि ओ सी क्या है, एंगल सी का बाइसेक्टर है, हमने लिखा था स्टार्टिंग में, ये आपको गिवन है। अब देखो बेटे, अभी हमने किया था कि एंगल टू और एंगल फोर इक्वल था, मैंने प्रूफ किया था एंगल टू फर्स्ट पार्ट में एंगल टू और एंगल फोर क्या इक्वल हमने प्रूफ किया था। अगर एंगल टू और एंगल फोर इक्वल है तो एंगल वन एंगल थ्री भी इक्वल होगा। हम्म, चूँकि एंगल टू एंगल वन के इक्वल है, एंगल फोर एंगल थ्री के इक्वल है। अगर angle two equal to angle four है तो this imply that angle two angle one के इक्वल है, तो एंगल वन लिख सकते हैं यहाँ पे। एंगल फोर किसके इक्वल, एंगल थ्री के इक्वल है, तो एंगल फोर की जगह पर एंगल थ्री लिख सकते हैं। ओके, एंगल वन एंगल थ्री भी इक्वल है। ओके, तो वही मैंने अभी बताया मैंने कि ए एंगल है ना, ए एंगल और ए एंगल इक्वल है, क्योंकि angle two angle four already हम प्रूफ कर चुके हैं इक्वल है। ओके, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, इन ट्रायंगल ए ओ बी में और ए ओ सी में क्या क्या इक्वल है, देखो देखो क्या है, ए बी इक्वल टू क्या है, ए सी है, ये आपको गिवन है। ठीक है, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट दिया हुआ है कि एंगल वन इक्वल टू क्या है, एंगल थ्री है, है ना। चूँकि रीजन दे देंगे, सिंस रीजन दे दो, since angle two equal to angle four है, ऑलरेडी हम प्रूफ कर चुके हैं इसे। ओके, तो इसलिए एंगल टू चूँकि एंगल वन के इक्वल है और एंगल फोर एंगल थ्री के इक्वल है, तो इसलिए हम टू की जगह पर वन लिख सकते हैं और फोर की जगह पर थ्री लिख सकते हैं, लिख दिया। ओके, और and O B equal to क्या है, इसका ओ बी इसका ओ सी इक्वल है, अभी ऑलरेडी प्रूफ किया फर्स्ट पार्ट में, यानी लिख सकते हैं प्रूव्ड इन, एक मिनट, प्रूव्ड इन पार्ट, कौन सा part, first part, in part फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट में हमने प्रूफ किया है। अब देखो बच्चे इस दो ट्रायंगल में क्या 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 इक्वल है देखो तो, एक मिनट, हम्म, हम्म, अब देखो इस दो ट्रायंगल, इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में क्या क्या इक्वल है। देखो ए साइड, ए साइड ए बी ए सी इक्वल है, फिर एंगल वन एंगल थ्री के इक्वल है, और, और क्या इक्वल है, ओ बी इक्वल टू क्या है, ओ सी है। अब देखो टू साइड्स, देखो इस ट्रायंगल में टू साइड्स, कौन कौन साइड, ए बी और ओ बी, और इंक्लूडेड एंगल वन क्या है, इस दोनों साइड का इंक्लूडेड एंगल है। देखो ए साइड है ए बी और ओ बी साइड है, पहला फर्स्ट एंगल का ट्रायंगल ए ओ बी का, और इसका इंक्लूडेड एंगल क्या एंगल वन है। दूसरे ट्रायंगल में भी देखो दो साइड, ए वाली साइड और ए वाली साइड, ये है ना इक्वल साइड, और इसका इंक्लूडेड एंगल क्या है, एंगल थ्री है। तो टू साइड्स और इंक्लूडेड एंगल इक्वल है दो ट्रायंगल में। देखो यहाँ पे टू, ये टू साइड्स और इंक्लूडेड एंगल एंगल वन है। दूसरे ट्रायंगल में भी टू साइड्स और इंक्लूडेड एंगल थ्री है, इक्वल है। तो इसलिए दो ट्रायंगल क्या कॉन्ग्रुएंट हो गया किससे, साइड एंगल साइड से, एस ए एस रूल से। तो लिखेंगे therefore, hmm, therefore triangle A O B congruent हो गया बेटे इससे triangle A O C by S A S rule से कॉन्ग्रुएंट हो गया। अब इससे कॉन्ग्रुएंट हुआ तो क्या हो जाएगा, सी पी सी टी से क्या हो जाएगा। देखो बच्चे सी पी सी टी से इस एंगल क्या नाम, देखो जिसे प्रूफ करनी है, इस एंगल का नाम है बी ए ओ, और इस एंगल क्या नाम है इस वाले का, इस एंगल का नाम है सी ओ ए। ये दोनों इक्वल हो गया सी पी सी टी। देखो तो क्या हो गया, दस लिखेंगे, देर दस, अ, angle B A O, B A O हमने क्या किया, इसको फर्स्ट लिया, इसे सेकंड लिया, इसे थर्ड लिया। उस तरह यहाँ भी लेंगे फर्स्ट, इसे सेकंड, इसे थर्ड। अगर बी ए ओ लिया तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल क्या है इस एंगल में, एंगल है सी ए ओ बाय सी पी सी टी, यानी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हमने इक्वल प्रूफ कर दिया। अब बी ए ओ है क्या, देखो तो बी ए ओ हो जाए आपका क्या है, हम्म, बी ए ओ कौन से एंगल है, देखो बी ए ओ जो है एंगल आपका ए है, एंगल एक्स है बी ए ओ, और सी ए ओ कौन सा एंगल है, ये एंगल वाई है, इक्वल हो गया ना। दिस इम्प्लाई दैट क्या हो गया, This imply that हो गया कि एक्स इक्वल टू वाई हो, यही तो करना था। एक्स वाई इक्वल है, इसका मतलब क्या हुआ कि ओ ए एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल ए को, यानी एंगल ए क्या है, ये पूरा एंगल ए है, ये पूरा पूरा एंगल ए है। इस एंगल ए को ओ ए क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, टू इक्वल एंगल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। देयरफॉर लिख देंगे, therefore O A bisects angle A, ये प्रूफ करना था, हो गया प्रूफ, हो गया बेटे।